C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा एक की गणित की ध्वनि पुस्तक आनंदमय।
पाठ बारह। हम कितना खर्च कर सकते हैं?
पृष्ठ 115 यहाँ पर एक चित्र बना हुआ है, जिसमें दो बच्चे, रिया और साहिल, बहुत ध्यान से सिक्कों और नोटों को गिनना सीख रहे हैं।
रिया एक रुपए, दो रुपए, पाँच रुपए एवं दस रुपए के सिक्के गिनना शुरू करती है और साहिल दस रुपए, बीस रुपए, पचास रुपए एवं सौ रुपए के नोट गिनता है। नीचे दिए गए सिक्कों और नोटों को देखिए एवं उनका मूल्य लिखिए।
यहाँ पर अलग-अलग सिक्कों और नोटों के चित्र दिए गए हैं। पहले सिक्के के नीचे उदाहरण के लिए लिखा है रुपए एक और पहले नोट के नीचे उदाहरण के लिए लिखा है रुपए दस। पृष्ठ 116।
रहीम काका खिलौने वाले।
यहाँ पर एक चित्र बना है जिसमें रहीम काका बच्चों को खिलौने बेचने आए हैं। रहीम काका को देखकर बच्चे बहुत प्रसन्न हैं।
आओ करें। क, एक गेंद की कीमत रुपए बीस है। रिया ने गेंद खरीदने के लिए रुपए पाँच के रिक्त स्थान सिक्के दिए। साहिल ने गेंद खरीदने के लिए रुपए दस के रिक्त स्थान नोट दिए। आपको उचित मूल्य से रिक्त स्थान भरने हैं।
ख, उन खिलौनों के नाम बताइए जो रुपए दस में खरीद सकते हैं।
ग, उन खिलौनों के नाम बताइए जो रुपए बीस में खरीद सकते हैं।
घ, यदि एक कार की कीमत रुपए चौदह है और रिया के पास रुपए दस हैं, तो उसे कार खरीदने के लिए कितने और रुपए चाहिए?
अंग, रिया और साहिल के पास कुल रुपए तीस हैं। वो कौन-कौन से खिलौने खरीद सकते हैं?
पृष्ठ 117।
कुल रुपयों का जोड़ पता करके उचित विकल्प पर सही का चिन्ह लगाइए।
यहाँ पर एक बड़ा चित्र दिया हुआ है जिसमें रिया और साहिल अलग-अलग नोटों और सिक्कों को रख के कुल संख्या गिनने की कोशिश कर रहे हैं। दोनों बहुत खुश लग रहे हैं। पहली पंक्ति में दिए गए हैं तीन सिक्के, रुपए एक जमा रुपए एक जमा रुपए पांच, तो कुल कितना हुआ? आपको सही उत्तर पर सही का चिन्ह लगाना है।
दिए गए विकल्प हैं ग्यारह, सात और तीन। आपको सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाना है। अगली पंक्ति में दिए गए हैं एक नोट रुपए दस का, एक सिक्का रुपए दो का, एक और सिक्का रुपए दो का और एक और सिक्का रुपए दो का। विकल्प हैं तेरह, अठारह, सोलह। कुल मिलाकर कितने हुए ये आपको सही चिन्ह लगाकर बताना है। तीसरी पंक्ति में पाँच सिक्के दिए हुए हैं। तीन सिक्के पाँच रुपए के हैं और दो सिक्के दो दो रुपए के। आपको बताना है कि इनका कुल कितना हुआ। विकल्प हैं नौ, उन्नीस और सत्रह। सही विकल्प पर सही का चिन्ह लगाएँ।
आओ खेलें। कागज़ की पट्टियों की सहायता से अपने नोट एवं सिक्के बनाइए। अपनी कक्षा में दुकान का खेल खेलिए। कुछ बच्चे बनेंगे दुकानदार और अन्य बच्चे खरीदार बनेंगे। बच्चे खेलने वाले नोट या सिक्कों की सहायता से सामान खरीदेंगे। बच्चों को अलग-अलग नोटों या सिक्कों के संयोजनों की सहायता से मूल्य चुकाने के लिए प्रेरित करें।
पृष्ठ 118। नीचे दी गई धनराशि को अलग-अलग मूल्य के नोटों या सिक्कों को मिलाकर बनाइए। दिए गए नोट और सिक्के हैं पाँच रुपए का सिक्का, एक रुपए का सिक्का, दो रुपए का सिक्का, दस रुपए का नोट और बीस रुपए का नोट। यहाँ पर अलग-अलग चित्र दिए गए हैं जिनमें अलग-अलग मूल्य और राशि के सिक्के एवं नोट हैं। मध्य में एक कुल राशि दी गई है। आपको अलग-अलग सिक्के और नोटों को जोड़कर उस कुल राशि को बनाना है। उदाहरण के लिए पहली राशि दी गई है रुपए बीस। रुपए बीस बनाने के लिए पहला विकल्प है दस रुपए के दो नोट। दूसरा विकल्प है दस रुपए का एक नोट और दो रुपए के पाँच सिक्के। तीसरा विकल्प है पाँच रुपए के चार सिक्के और चौथा विकल्प है पाँच रुपए के दो सिक्के और दस रुपए का एक नोट। बिल्कुल इसी प्रकार आपको दिए हुए नोटों और सिक्कों से रुपए दस, रुपए आठ और रुपए तेरह बनाने हैं। पृष्ठ 119।
मिलान कीजिए। यहाँ पर दो विभाजन हैं, जिनमें नोटों और सिक्कों के अलग-अलग मूल्य दर्शाए गए हैं। आपको इन सभी नोटों और सिक्कों के मूल्यों को बराबर रख के एक दूसरे से मिलाना है। उदाहरण के तौर पर पाँच रुपए का सिक्का जो सबसे पहले बाईं ओर दिया गया है, जिसे उसी से मिलते-जुलते पाँच रुपए के सिक्के से मिलाया गया है। आपको दिए गए बाकी के नोट और सिक्कों को उन्हीं के जैसे दिखने वाले नोट और सिक्कों से मिलान करना है। धन की बचत करना अच्छी आदत है। चर्चा कीजिए।
परियोजना कार्य। किसी बड़े की सहायता से अपने घर पर उपलब्ध किसी खाली डिब्बे से अपनी गुल्लक बनाइए। यहाँ पर एक चित्र दिया गया है, जिसमें घर पे उपलब्ध अलग-अलग चीजों का प्रयोग करके गुल्लक बनाते हुए बताया गया है।
बच्चों को खेलने वाले नोट और सिक्कों से ऐसे समूह बनाने के लिए कहें जिससे उन्हें पैसों के अलग-अलग संयोजन करने के अवसर प्राप्त हों।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा एक की गणित की ध्वनि पुस्तक आनंदमय। वाचन स्वर वैभव श्रीवास्तव और ममता मलकानी। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो। ध्वन्यांकन विकास सांगवान। निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती। निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.